हेलो एब्रिवन वेल्कम बैक टू दी चैनल और थम्नेल से तो पता चली और कैसका ब्लॉग क्या होने वाला है तो यहां कर रही हूं में अपना समान पैक वापस हॉस्टल जाने के लिए और रात के बारह बजे होड़ी है मेरी पैकिंग वी बैक पैक करते हूं तो पूड़ा नहीं दिखेगा तो बने रहेएगा मेरी इस ब्लॉग में लास्ट तक अच्छा लगे तो प्लीज लाइक और श्था लिए टो चलिये हैं गूर्ड मॉर्णिंग एब्रिवन और दिन की सरवात करते हैं चाय के साथ और ये प्यारा व्यूज जो मेरे घर के आगे आगे आपको दिख रहा है डायरेक संलाइट घर के अंदर आती है तो बहुत ही अच्छा लगता है बहुत सुकून मिलता है और इसी सुकून के साथ मैं पीडियों यहां पर चाय और ये सुकून तो आपको मेरे फेस पर दिखी रहा होगा ये ममी रात में बनाई हुई थी ये होस्टल जाने वालों का रिफ्ट्रॉल होता है घर से ये जाता ही जाता है तो मैं इसको भर रहे हूं फटाक से इस बॉक्स के अंदर मैं इसे अपने बैग में रख देता हूं ये मेटी बची खुची पैकिंग थी जो होगी है और ये ममी ने बनाया था कचोड़ी और भुजिया नास्ता में तो मैं इसे खा रही हूं क्योंकि ट्रेन के लिए लेट हो रहा था तो जल्दे लिखाना पर रहा है और मैं हो गई हूं रेड़ी और दस बजे है मेरी ट्रेन और ये मेरा सामार हो चुका है पैक मैं आस्ता कर चुके हूं और ममी दे रही हैं पैसा और यहां मैं जा रही हूं पापा के साथ बाइक पे स्टेशन शोड़ने जा रहे हैं और यहां इतनी तेज हवा चल रही थी वीडियो शूट करने में बिल्कुल भी नहीं हो पा रहा था बर दिश्टिलाय मैनेज्ड मुझे लगा पापा कहीं डाट ना दे की फोन रखो ब मैं क्लास जाय गरती थी अपनी फ्रेंडिलोred के साथ साइकल पर हम लोग का साइकल रिफा खगरता था तो अब तो बस यह यादे हैं इन रास्तों पर कभी कवारी जाना होता है तो मैं तो जा रही हूं यादों के साथ आप भी चली इए मेरे साथ बने रही है मेरे इस भ्ल और यहां 12th बोर्ट के एक्जाम चल रहे हैं से लिए यहां पे इतनी भीर है और मैं भी अपने 12th के एक्जाम देने यहीं आई हुई थी तो यह सब देखके तो मेरी यादें भी ताजा हो गई और फाइनली स्टेशन आ गया Thank God मेरी ट्रें नहीं लगी हुई थी तो मुझे उतना भागदर करके जाना नहीं परा मैं अराम अराम से गई उतकर मैं प्लैट्फ़र्म पहुंची तो मेरी ट्रें आज चुकी थी और जब तक मैं चल के नीचे जाऊंगी तब तक तो ट्रेन डुखी जाएगी तो मैं सीट देखके बैठ जाऊंगी और यहां मैं अपनी सीट पे बैठ चुकी हूं और जिनकी सीट नहीं है वो भी मेरे साथ बैठ चुकी है तो मैं जैसे तैसे एड़ेस्ट करके यहां बैठी हुई हूँ but it's okay तो बने रहेगा मेरे इस ब्लॉग में और देखते रहेगा लाश तक झाल एक हुई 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 झाल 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 यहां मैं जक्षन पहुंच चुकी हूँ तो यहां होती है ट्रीन की जड़ने इंड और आटो की जड़ने स्टार्ट तो अभी मैं आटो ढून के आटो में बैठोंगी उसके बाद वहां से हॉस्टल तो बने देए मेरे इस ब्लॉग में यहां पास के इंक सौप में मैं दूद लेने के लिए रुग गई थी प्योंकि मुझे चाय पीने का बहुत ज्यादा मनूरा था तो मैं दूद और कुछ चॉकलेट्स ले ली थी रूम में खाने के लिए और मैं फाइनली हॉस्टल पहुंच गई हूँ और मैं इतने ज़्यादा ठक गई थी कि मेरे से वीडियो ज़्यादा सूट हो नहीं पाया जितना हो पाया मैंने वो डाल दिया और जो दूद लेके आई थी उसको मैं वलने के लिए डाल देती हूँ उसके बाद मैं झाल देती हैं इतना है